सीट के ऊपर क्या-क्या चीजें करना है। ये मेरी बैंक स्लिप है जिसमें यहाँ पर हम अकाउंट नंबर डालेंगे, यहाँ पर हम लोग अकाउंट होल्डर का नाम डालेंगे, हम यहाँ पर नोटों की संख्या, नोट किस तरीके का आता है वो आ जाएगा, या नंबर आप नोट आ जाएंगे, और यहाँ इसका अमाउंट कैलकुलेट होने वाला है। चीज बहुत इजी है, बहुत सरल है, कोई यहाँ पर ये कठिन वाली चीज अभी है ही नहीं। यहाँ पर मैंने बहुत हार्ड फार्मूले से अब हम लोग इजी फार्मूला पे आ गए। मान लीजिए मैं एक बैंक स्लिप बना दी, मैंने आप ही के सामने केवल सिंपल सा स्ट्रक्चर लिया, मैंने ऊपर टाइटल डाला, बैंक ऑफ बांद्रा डाल दिया, अकाउंट नंबर डाल दिया मैंने, कुछ भी होगा जिस पार्टी का जो भी होगा वो अकाउंट नंबर डाल दिया। अकाउंट होल्डर नेम में गए, कभी-कभी ऐसा प्लस आ जाता है, कभी-कभी ई आ जाता है और कभी-कभी स्टार या हेज आ जाते हैं। तो याद रखिएगा इसकी इस कंडीशन का दो ही मीनिंग होता है। उस विथ के अंदर जो नंबर्स आपने लिखे हैं वो ज़्यादा नंबर से और वो जगह कम पड़ रही है। जैसे अभी मैं यहाँ पर गया, अभी मैंने इसका अलाइनमेंट लेफ्ट से कर दिया, अब यहाँ पर जनरल की जगह आप जाइए नंबर्स कर दीजिए, प्रॉब्लम नहीं आएगी। कभी-कभी आप इसके कॉलम में जगह कम आती है तो ऐसी कंडीशन पे आप क्या करने वाले हैं, ऐसी कंडीशन पे आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर जाएंगे, ये नंबर आप यहाँ पर जैसे अभी हमने इसको एंट वो कर दिया, तो अभी हमको करना क्या है, अगर जब भी, भी अभी हम लोग यहाँ पर जाएंगे तो ये जीरो पॉइंटर आ गए, इसके जीरो पॉइंटर हम यहाँ पर जाएंगे और इसको हम लोग यहाँ पर पूरे जीरो कर देंगे, यानी अकाउंट नंबर में जीरो नहीं आता। यहाँ पर हमने लिख दिया रविराज, ये लिख दिया। इसके बाद आ जाता हमारे पास डेट। अब डेट की जगह मैं डेट और टाइम दोनों चाहता हूं, तो मैं यहां पर क्या करूंगा, यहां इक्वल लिख देंगे हम लोग, डेट करके यहां पर जाएंगे। एक तो डेट करने के साथ साथ अगर आपको डेट और टाइम दोनों चाहिए तो आप यहां लिख दीजिए now and bracket start and end. तो आपको नाउ करने से डेट एंड टाइमिंग दोनों आ जाएगा। तो नाउ भी एक आपके लिए कमांड होता है जब आपको डेट और टाइम दोनों एक साथ चाहिए। अगर आपको केवल डेट चाहिए तो हम यहाँ भी लिख सकते हैं टुडे, नाउ करके स्टार्ट एंड एंड ये भी कर सकते हैं, टुडे लिख देंगे, यह आ जाएगा। इसी के साथ इस ये एंड स्टार्ट एंड एंड कर देंगे तो आज की डेट भी आ जाएगी। ये देखिए अभी हमने टुडे कर दिया तो आज की डेट आया, सिर्फ टाइमिंग वहां पर नहीं बताएगा। आपको जब भी जैसा चाहिए आप लोग ले सकते हैं। अब ब्रांच में यहाँ पर जितनी भी है, अगर मैंने लिखना है मुझे ब्रांच, अगर मैंने लिख दिया इंदौर, पर कैसा होता है कई बार ऐसा होता है कि ब्रांच बहुत सारी है, तो मैंने क्या करा, कल जो एक कमांड बताया था उसी लिस्ट कमांड को कई तरीके से यूज कर सकता हूं। मैंने यहां पर कर दिया जवाहरगंज, एक ब्रांच जवाहरगंज इंदौर की है, एक ब्रांच मान लीजिए मैंने नौलखा है, एक यहाँ पर कर दिया मैंने गुरुद्वारा है, एक ब्रांच मैंने लिख दिया विजयनगर। मतलब जितनी भी ब्रांच है, अब मैं ये चाहता हूं कि जो व्यक्ति यहाँ ब्रांच पे जाए, देखिए इजी होना होता तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख देता ब्रांच के सामने इंदौर रोड या जो भी लिखना है, पर मैं चाहता हूं कि ब्रांच पे क्लिक करूं तो ये चार ब्रांचों के नाम भी आ जाए। तो इसके लिए हम क्या करने वाले हैं, इसके लिए हम यहां पर जाएंगे, कर्सर रखेंगे और कमांड जब भी हम लोग एक्सेल पढ़ते हैं ना, ऐसे अगर मैं कमांड बहुत सारे बताऊंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, परंतु जब उस कमांड को किसी सीट के साथ यूज करेंगे तो आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। जैसे ब्रांच पे मैं जाता हूं कि जब भी मैं ब्रांच पे क्लिक करूं तो ये नामों की लिस्ट आ जाए, तो ऐसी कंडीशन पे आप जाइएगा डेटा में। और वैसे भी मैंने एच लुकअप और वी लुकअप के समय इसको आपको बताया था। इसके बाद आप यहां जाएंगे, इस डेटा के अंदर आपको ऑप्शन मिलेगा डेटा वैलिडेशन। मैंने आपको टाइटल भी लिखा था कि आप डेटा वैलिडेशन को डिफरेंट डिफरेंट टाइप से बताने वाला हूं। तो पहला काम जो बता रहा हूं कि ये नाम जो लिखे मुझे यहां लिस्ट में आए, तो डेटा वैलिडेशन में जाइएगा, उसी डेटा वैलिडेशन के अंदर एक ऑप्शन आएगा जिसका नाम है लिस्ट। और जब लिस्ट में जाएंगे यहां पर कर्सर रखेंगे, यहां पर लिस्ट करने के बाद यहां पर जाएंगे सोर्स में, और यहां पर जाने के बाद बस ये लिस्ट दे दीजिए जिसमें आपने नाम लिखा है, डॉलर जहां से लेके जहां तक शुरू किया, और आप ओके कर दीजिए। अब आप जब भी यहां पर जाएंगे, बैंक स्लिप बनाएंगे, क्लिक करेंगे, अब आपको यहां मिल जाएगा कि आप नौलखा ब्रांच से हो, गुरुद्वारा ब्रांच है, विजयनगर ब्रांच है। फायदा क्या है, क्यों मुझे ऐसी चीज बताना पड़ी? तो मुझे चीज बताने के पीछे एक सिंपल सा रीजन यही है कि आपको बार-बार इतने सारी चीजें डालने की जरूरत नहीं है। ये हमने कंप्यूटर से बनाई स्लिप, तो मैंने आपको ये सब चीजें बताई क्योंकि आप अपने वर्क को कितना इजी बना सकते हैं। ये सब चीजें हम एक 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 करके सीखते चले जा रहे हैं, देखते चले जा रहे हैं कि किस प्रकार से हम यहाँ पर ये चीजों का यूज करने वाले हैं। अब हमने यहाँ पर गए, अब मैं चाहता हूं, अब मेरी स्लिप है, कि हमारी जो हम स्लिप भर के दे रहे बैंक में तो पाँच पाँच सौ के कितने नोट है, दो दो सौ के कितने हैं, सौ सौ के कितने हैं। तो देखो ऑटोमेटिक कंप्यूटर से मैं कैलकुलेट करूंगा। मान लीजिए पाँच पाँच सौ के पच्चीस पचास नोट है, दो दो सौ के सेवेंटी फाइव नोट है, हंड्रेड हंड्रेड के एट्टी नोट है, उसी के बाद जाएंगे फिफ्टी के फिफ्टीन नोट है, यहीं पर जाएंगे ट्वेंटी के एटीन नोट है, अगर हम यहाँ जाएंगे दस दस के पिचहत्तर नोट हैं और पाँच पचास इसके सौ नोट है, दो दो के अगर मान लीजिए पच्चीस है और एक एक के पिचहत्तर है। मतलब कुल मिला के मैंने क्या करा, जब बैंक में मैं पैसे जमा करने जा रहा हूं तो मैं मेरे पास जो नोटों की गड्डियां हैं जो भी है वो मैंने देखा, मैंने पाँच पाँच सौ के पचास नोट है, मैंने यहाँ फिफ्टी डाला, तो यहाँ पर अमाउंट ऑटोमेटिक आ जाना चाहिए। तो इजी काम है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर मैं इक्वल लगाऊंगा और क्या करने वाला हूं, इस type of note, type of note में मैं नंबर ऑफ नोट का मल्टीप्लाई करूंगा। मुझे लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने केवल इक्वल लगाया, टाइप ऑफ नोट पे क्लिक करा एंड मैंने नंबर ऑफ नोट पे क्लिक करा। जैसे ही मैंने एंटर किया आपके सामने इस तरीके की स्लिप बनकर तैयार हो गई। आप फिर से देख लीजिए, मैंने यहाँ पर इक्वल लगाया, इक्वल लगाने के बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मैंने यहाँ पर किया नंबर टाइप ऑफ नोट पे मैं गया तो मैंने लिखा 500 इंटू नंबर ऑफ नोटों की संख्या कितनी है 50, तो ये आप इसका इसमें मल्टीप्लाई हुआ तो ये आ गया। या तो आप इसको नीचे तक ड्रॉ करो और नहीं तो एक रास्ता और है, आप इसे केवल टू टाइम क्लिक कर देंगे, ये आ गया। अब मुझे यहाँ पर इसका ग्रैंड टोटल चाहिए और जब मुझे ग्रैंड टोटल चाहिए तो मुझे कौन सा फार्मूला लगाना है, ज़्यादा मेहनत वाला नहीं लगाना है। यहाँ पर जाइए, केवल सम बटन दबा दीजिए, ऑटोमेटिकली आ जाएगा। अब इसका बेनिफिट ये, अगर मैं यहाँ पर नोटों की संख्या चेंज करता हूँ, अगर मैंने नोटों की संख्या चेंज करी तो ऑटोमेटिकली मेरा अमाउंट चेंज हो जाएगा। खुद ही देख लीजिए, अगर 80 की जगह अगर 100 नोट है तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर 10,000 आ जाएगा। चाहे नोटों की संख्या आपको कम करना हो या ज़्यादा करना हो, ये आ जाएगा। अगर मैं चाहता हूँ मुझे नोटों की क्वांटिटी भी पता करना है तो भी मैं यहाँ पर जाके क्लिक करूँगा तो मुझे 550 टोटल नोटों की क्वांटिटी है उसी के अंदर टोटल मेरा अमाउंट 64,825 आया। अगर मैं किसी भी चीज़ को अगर चेंज करता हूं तो मेरे इस टोटल में चेंजेस आएगा, तो मेरे ग्रैंड टोटल में भी चेंजेस आएगा। इस तरीके से आप एक पे एक अगर देखा जाए तो बैंक में अमाउंट डिपॉजिट करने की स्लिप भी बना सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि मुझे अपनी इस के ऊपर, अभी देखिए मैंने आप ही के सामने इसको नीचे किया तो एक चीज़ अभी आपने देखी है कि ये भी नीचे आ गया, बट याद रखिए ये तीन लाइनें जो होती है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इन तीन का यूज़ करेंगे तो ये लेफ्ट में जाएगा, सेंटर में जाएगा, राइट में जाएगा। परंतु अगर आप ये करेंगे तो ये सेंटर में, ये भी टॉप से इसमें आ जाएगा और ये इधर बॉटम में आ जाएगा, इसलिए हमने इसको सेंटर किया, ये आ गया। अब अगर मुझे लग रहा है कि इसमें ये करना है, अगर इसकी साइज़ कम ज़्यादा या जितनी भी करना है, ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है, यहाँ से करेंगे ऐसा भी हो जाएगा। ओके, बट अगर मुझे यहाँ पर कोई लोगो लगाना है तो फिर आप पिक्चर इंसर्ट पे जाइएगा। इंसर्ट पे जाने के बाद एक पिक्चर ऑप्शन आता है, तो आपके कंप्यूटर में जिस जगह भी जो भी पिक्चर रखी होगी, आप अगर चाहते हैं तो आप वहां पर कोई भी पिक्चर इंसर्ट कर सकते हैं, जो भी आपको ज़रूरत होगी, यानी जो भी बैंक का लोगो होगा आप वहां क्लिक करेंगे और इस तरीके से आप बैंक के लोगो को भी वहां पर लगा सकते हैं। अगर आप बैंक की स्लिप बना रहे, सिस्टमेटिक बना रहे हैं, ये देखिए। अब अगर आप इस बैंक की स्लिप को प्रिंट प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो देखिए आपके पास प्रिंट प्रीव्यू बना हुआ है। अगर आप इसे निकाल के अगर प्रिंट देंगे तो प्रिंट आउट भी निकल जाएगा। अब आपका मूड ये है कि सर मेरा लोगो और आधी चीज़ तो आ ही नहीं रही है, आप खुद ही देखिए अमाउंट के बाद की चीज़ें कट गई है ब्रांच की, क्योंकि मेरा पेज जो है वो टेल है और मेरे टेल में पेज कट रहा है। अगर मैं चाहूँ तो मैं इस पेज को लैंडस्केप को पोर्ट्रेट कर दूंगा, तो आपको जैसा भी होगा यहाँ पर हम जाएंगे, ये ले लिया मैंने, लैंडस्केप कर दिया। अब मेरी स्लिप एटलीस्ट प्रॉपर बनी हुई है। तो जब भी, भी आप कभी प्रिंट निकाले तो यहाँ पर नंबर ऑफ कॉपीज क्या है, वैसे इसके बारे में मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें प्रिंटिंग से रिलेटेड चीज़ें भी सिखाने वाला हूँ। तो अभी मैंने आपके सामने ये सेटिंग कर दी, अभी आप जाएंगे खुद ही देख लीजिए, आप ही के सामने एटलीस्ट प्रॉपर रेडी है मेरे पास ये बैंक की स्लिप। तो इस तरीके से मैंने बैंक स्लिप बनाई, बट अभी मैं इस बैंक स्लिप के अंदर कुछ चेंजेस करने वाला हूं और मैं चाहता हूं कि अगर मैं बैंक स्लिप बनाऊं और अब मैंने अगर मान लीजिए इस बैंक स्लिप वही की वही बनी है, बट मैं अगर इसमें कुछ चेंजेस ये चाहता हूं कि अगर मान लीजिए मैंने कैरेक्टर न्यूमेरिकल के साथ में मैंने कैरेक्टर भी यूज करा है, और अब मैं चाहता हूं कि अब यहां पर अमाउंट निकाले, तो अब मेरा कंप्यूटर अमाउंट नहीं निकालेगा। क्यों? क्योंकि अब मैंने न्यूमेरिकल के साथ कैरेक्टर को मल्टीप्लाई नहीं कर सकते। दिखाता हूं मैं, मैंने इक्वल लगाया, मैंने रुपीस में मैंने नंबर ऑफ नोट का मल्टीप्लाई करा तो यहाँ पर एरर दे दी, मतलब नहीं निकालता। जबकि आपने अभी इस सीट के अंदर देखा, आप ही के सामने मैंने किया, इक्वल लगाया, नंबर ऑफ नोटों में हमने क्वांटिटी का मल्टीप्लाई कर दिया, बट यहाँ पर ऐसा पॉसिबिलिटी नहीं होगी। आपका फार्मूला सही लगा हुआ दिख रहा है, बट क्या कंडीशन है, क्या कारण है कि नहीं निकलेगा? क्योंकि कभी भी याद रखिए कैरेक्टर के साथ में न्यूमेरिकल लिखा है और आप किसी भी न्यूमेरिकल से मल्टीप्लाई करेंगे तो नहीं आएगा, एरर जरूर देगा, क्योंकि न्यूमेरिकल और कैरेक्टर को मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। बस आपको बदलाव क्या करना है, आपको थोड़ा सा थोड़ा सा बदलाव है। जब आप यहाँ पर जाएंगे, आप इक्वल बटन दबाएंगे, इक्वल बटन दबाने के बाद आपको करना क्या है, तो इक्वल बटन दबाने के बाद आप यहाँ पर जाएंगे तो नंबर आप नोटों की संख्या, क्योंकि वो तो न्यूमेरिकल में आएगी, और अब ये जो टाइप आप नोट है वहाँ 500 है तो 500 से डिवाइड कर दीजिए। अभी देखिए अब कुछ नहीं करना, 10 नोट दिया तो 5000 आ गया। क्यों आया? क्योंकि अब कंप्यूटर ने क्या करा, आपके पास फार्मूला है बी, तो ये नंबर आप नोट तो सही था, पर यहाँ पर 500 लिखा तो मैंने 500 से मल्टीप्लाई कर दिया। पर आप एक बात ध्यान रखिए, अगर आप सोचो कि सर सब जगह अपने आप आ जाएगा, तो अगर आपने यहाँ पंद्रह फिफ्टीन लिखा तो देखिए तो 15 यहाँ पर गलत आ गया। क्यों? क्योंकि वो मल्टीप्लाई 500 से ही कर रहा है, इसलिए आपको फार्मूला हर बार बदलना पड़ेगा। इक्वल टू लगाएंगे, नंबर आप नोट में मल्टीप्लाई, इसके सामने क्या लिखा है 200 से मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पर 200 कर दीजिए। फिर मैंने फार्मूला लगाया, इस जगह पे मल्टीप्लाई करेंगे 100 से करना है, ये आ जाएगा। इक्वल टू लगाया, नंबर आप नोट में मल्टीप्लाई करेंगे 50 से, ये आ जाएगा। फिर हम यहाँ आ जाएंगे, नंबर आप नोट में 20 से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर हम यहाँ पर जाएंगे। हर बार आपको ऐसा करना है, 10 से मल्टीप्लाई करना है। फिर हमने यहाँ इक्वल लगाया, 5 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो अब आपके सामने मैं डेटा वैल्यू डाल के दिखाऊंगा। इक्वल लगाया मैंने, नंबर आप नोटों में 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, एंड लास्ट इज मैंने नंबर आप नोटों में मल्टीप्लाई करूंगा, 1 से करूंगा। अब आप नोटों की क्वांटिटी जो डालना चाहे आपने, मान लीजिए दो दो सौ के 100 नोट है, उसके बाद हमने यहाँ पर गए तो 100 100 के 100 नोट है तो ये आ जाएगा। 50 50 के आप जाएंगे तो मान लीजिए 75 है, इसी के साथ में 20 रुपीज़ के 80 नोट है, इसी के साथ जाएंगे 10 रुपीज़ के 100 नोट है, फाइव रुपीज़ के सेवेंटी फाइव नोट है, टू रुपीज़ यहाँ पर हंड्रेड नोट है तो ये आ गया और इसमें भी हंड्रेड ले लिया। हम इस तरीके से अब ये हो गया कि अगर मैं इसकी क्वांटिटी में अब मैंने मल्टीप्लाई किसको किया, यहाँ कर्सर रखा, इसमें मल्टीप्लाई करा इसके 500 से, तो आपके पास खुद ही देखेंगे आप 500 पे 5 करा, 200 पे 2 किया, 100 किया, बाकी इधर जो कॉमन है वो रो कॉलम कॉलम है। बाकी आपका इसी प्रकार से जब आपको नोटों की क्वांटिटी भी चाहिए तो देखिए मैंने अगर यहाँ पर कर दिया सम, ये आ गया मेरा, और इसी को अगर मैं यहाँ पर खींच देता हूँ इसका भी सम हो गया। इस तरीके से अगर मुझे कुछ कभी चेंजेस करना पड़े तो याद रखिएगा ये भी एक फार्मूला है। यहाँ पर आपने जितना कर दिया अकाउंट जो भी होल्डर नेम में आपको जो भी लिखना है, ब्रांच में मैंने अब अगर मुझे हाथों से ही ब्रांच लिखना है तो हमने यहाँ इंदौर रोड कर दिया और यहाँ पर हमने कर दिया डेट में जो भी लिखना है, अगर आपको यहाँ लिख दिया टुडे लिख दिया तो आपको ये भी बता देगा, आज की डेट भी बता देगा। तो इस तरीके से अभी हमारे पास हमने दो तरीके से फार्मूले लगाना सीख लिए। हमारे डेटा को अगर मुझे जब भी सेंट्रलाइज करना है, ये देखिए सेंट्रलाइज भी हो जाएगा। तो अभी हमने इसको दो प्रकार से छोटी-छोटी चीज़ों पे अभी हमने कमांड यूज़ कर करके देखे और हर एक चीज़ को हम इसलिए कर करके देख रहे हैं ताकि सारी की सारी चीज़ें आपके सामने प्रॉपर आ जाए, आपका प्रैक्टिकल भी प्रॉपर हो, किसी भी टाइप की कोई भी चेंजेस नहीं हो। तो।